Hi everyone, CA Brijesh Singh here. Once again welcome to the next lecture. आज हम करेंगे बैंकिंग के ऊपर नेक्स्ट वैरायटी। आज जो बैंकिंग के ऊपर वैरायटी करने जा रहे हैं हम लोग, अ, उसका नाम है CRR और SLR। ठीक है, अच्छे से सुनना और उसको बाद में नोट कर लेना सर ने क्या-क्या बोला था, ताकि आपको अच्छे से याद रहना चाहिए। नहीं तो भाई जो चीज़ एग्जाम में छोड़ोगे ना वही एग्जाम में आएगा, इसीलिए छोड़ना नहीं कोई भी कंसेप्ट। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए। तो पहला CRR और SLR क्या होता है? अ, जैसा आप अपने पास कुछ तो कैश रखते हो पर्स में, किधर भी, घर पे भी कुछ कैश रखते हैं हम लोग, सब पैसा बैंक में नहीं रख डालते हैं या हर पैसा इन्वेस्ट नहीं, कुछ पैसा हम अपने पास रखते हैं ज़रूरत के लिए। तो वैसे बैंक को भी कुछ कैश रखना पड़ता है। तो चलो पढ़ते हैं CRR क्या होता है। CRR stand for cash reserve ratio. Reserve रखना है, घर पे पानी कैसे रिजर्व रखते हो, तो cash reserve ratio maintain with RBI. किसके पास रखना पड़ता है? आरबीआई के पास रखना पड़ता है, डैडी के पास रखना पड़ता है। तो जितने भी बैंक वाले लोग हैं सब लोग पप्पा के पास पैसा रखेंगे। तो कैश रिजर्व रेशियो किसके पास रखना पड़ता है? आरबीआई के पास। ये बात ध्यान देना। Bank does not get any return, उसके ऊपर कुछ ब्याज नहीं मिलेगा, ये आपको रखना है। जो CRR जो पैसा रखोगे बैंक के पास, आरबीआई के पास, उस पर ब्याज नहीं मिलेगा। और CRR कितना रखना है? तो बेटा जी 4% of the net demand and time liability का रखना है। समझा? Net demand and time liability क्या होता है अभी थोड़ा देर में समझते हैं। तो इतना समझा, तीन बातें। तो CRR का फुल फॉर्म होता है कैश रिजर्व रेशो। किसके पास रखना पड़ता है? आरबीआई के पास रखना पड़ता है। उसके ऊपर ब्याज वगैरह नहीं मिलता है। कितना परसेंट रखना पड़ता है? 4% रखना पड़ता है। ठीक है, इतना काम चलो याद रखो। SLR क्या होता है? Statutory liquidity ratio. Statutory liquidity ratio 18% रखना पड़ता है उसका, एनडीटीएल का, net demand and time liability का। कैसे रखना पड़ता है वो बात का बात है। This deposits are maintain by bank themselves not with RBI. एक बात ध्यान देना, SLR बैंक अपने पास ही रखती है, आरबीआई के पास नहीं रखती है। This deposits are maintain by bank themselves. तो ये सब बातें तभी भी आरबीआई को इन्फॉर्म करना पड़ता है, दो-दो हफ्ते का इन्फॉर्म करना पड़ता है हर फ्राइडे को। तो bank report to, uh, bank report to RBI every fortnight. Fortnight का मतलब था हर 2 हफ्ते के बाद हम रिपोर्टिंग करेंगे, मतलब महीने में 2 बार रिपोर्टिंग करेंगे। अगर नहीं करते तो पेनल्टी वगैरह आरबीआई लगा देंगे। तो दोनों को फ़र्क समझा। CRR आरबीआई के पास रखना पड़ता है, SLR अपने पास ही रखना पड़ता है। कितना परसेंट रखना पड़ता है? 18%। सिचुएशन का तो चेंज होते रहते हैं, तो अभी 18% है net demand and time liability का। सर SLR किस फॉर्म में रखना है ये तो समझा, कैश तो आरबीआई के पास रखना है। SLR किस फॉर्म में रखना है तो बोलता है SLR इस फॉर्म में रखना है। SLR Cash in hand, balance with other bank, money at call, liquidity मतलब एकदम लिक्विड जैसा, जरूरत पड़ा तो अभी के अभी पैसा निकलेगा। Cash, bank balance, money at call and short notice, ये तो दो तीन दिन या ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन के लिए पेमेंट का पैसा देते हैं किसी को, तो अपना पैसा हम कॉल से मांग लेंगे। Money at call and short notice, gold, दुनिया में सब बिके या ना बिके, गोल्ड पहले बिकता है तो एकदम हाईली लिक्विड है, अभी के अभी बिकेगा। Approved government security, government security approved वाले, तो ये सब SLR फॉर्म में रखना है। SLR का फॉर्म याद रहेगा, cash in hand, balance with other bank, money at call, gold and approved security, government security. अठारह परसेंट रखना है आपको, ज़्यादा रखे तो अच्छी बात है। सर बार बार एक शब्द बोल रहे हैं N D T L, N D T L, net demand time liability क्या होता है, जो शेड्यूल नंबर थ्री के अंदर था। नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी में क्या क्या आता है, एफडी आता है, saving account, current account, credit balance. अरे जो पब्लिक हमारे पास पैसा रखती है, एफडी बनाते हैं, सेविंग अकाउंट खोलते हैं, करंट अकाउंट बिजनेसमैन ओपन करते हैं, लेकिन क्रेडिट वाला। ओके, तो प्रॉब्लम करें इससे संबंधित CRR और SLR के ऊपर। चलो ये रहा क्वेश्चन, टेंटेड एंड मिला क्वेश्चन CRR और SLR से संबंधित क्वेश्चन। अभी तक एग्जाम में एक ही क्वेश्चन आया है, लेकिन और भी क्वेश्चन पूछना चाहिए, बहुत दिन से पूछे नहीं इसके ऊपर क्वेश्चन। चलो पढ़ते हैं। एक बैंक है, non schedule bank, provide the following information. ये रहा उनका एफडी, एफडी में है, एफडी में है पैसा fifty one thousand seven hundred, saving account के अंदर भी है, यही net demand and time liability है बेटा। और करंट अकाउंट क्रेडिट वाला लेना, करंट अकाउंट क्रेडिट वाला लेना, डेबिट वाला तो ओवरड्राफ्ट होता है, सुन रहे हो गांव वालों। तो FD, FD saving account, current account, यही इसी को बोलते हैं net demand and time liability. Net demand and time liability कभी भी डिमांड कर सकते हैं public. Cash in hand, cash with other bank, money at call, gold, government security, shares और कैश विद आरबीआई। अच्छा, आरबीआई के पास CRR करना पड़ता है, तो CRR जो कितना रखा है, इतना रखा है CRR. वो हमें चेक करें कि वो उतना मेंटेन रखा है कि नहीं मेंटेन किया तो हम, आ, इंक्रीज करेंगे। Calculate the cash reserve to maintain, also calculate the amount necessary, uh, required to be transferred to RBI to maintain the CRR and also SLR भी निकालना है। तो ध्यान देना, जैसा मैं सॉल्व करूंगा आप भी वैसे सॉल्व करना है। सबसे पहला आप NDTL निकाल लेना, सुन रहे हो, net demand and time liability side में निकाल देता हूँ। तो नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी में क्या क्या आएगा, एफडी आता है fifty one thousand seven hundred FD में रखे हैं, सेविंग डिपॉजिट में है पैंतालीस हज़ार, और करंट अकाउंट कौन सा लेना है, करंट अकाउंट क्रेडिट बैलेंस लेना है, तो फिफ्टी टू थाउजेंड ट्वेल्व सब प्लस कर दो, हमारे पास कितना पैसा पब्लिक का है, fifty one seven hundred plus forty five thousand plus fifty two thousand twelve, तो इतना पैसा है one lakh forty eight thousand seven one two. समझा, इतना पैसा पब्लिक का हमारे पास है, तो कभी भी वो लोग मांग सकते हैं, कभी भी वो लोग मांग सकते हैं। तो अभी क्या वर्किंग करेंगे, पहले CRR का वर्किंग कर लेते हैं। तो पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर वन बेटा CRR. तो CRR कितना परसेंट मेंटेन करना है, बोला ना फोर परसेंट, तो क्या है, पहले देखते हैं मेंटेन कितना करना है और उनका बैलेंस कितना है, ठीक है। रिक्वायर्ड बैलेंसेस पर आरबीआई, हाँ प्रेजेंट बैलेंस, तो ध्यान देना। C R R, C R R के बारे में बात करते हैं तो CRR कितना मेंटेन करना है, maintain, to be maintain, CRR to be maintain, to be maintain. अपने आप को मेंटेन करने के लिए हम जिम ज्वाइन करते हैं, जॉगिंग करते हैं। टू बी मेंटेन बोलता है net demand and time liability, जो ऊपर कोने में लिखा है one four eight seven one two का कितना परसेंट, फोर परसेंट मेंटेन करना आरबीआई के पास, तो one four eight seven one two का फोर परसेंट आंसर आता है फाइव नाइन, सुन रहे हो, फाइव नाइन फोर एट आता है। लेकिन हमने आरबीआई के पास कितना पैसा रखा है, देखो वैल्यू से हाईलाइट किया हूँ, cash with RBI three seven eight eight बहुत कम रखे, तो हमें आरबीआई के पास और पैसा डिपॉजिट करना पड़ेगा तो पेनल्टी लग जाएगा। तो ओके, तो लेस क्या लिखेंगे, लेस इसमें से हमने कितना मेंटेन किया है, प्रेजेंट बैलेंस, उसको बोलते हैं प्रेजेंट आज तक। तो present balance with RBI, present balance with RBI, आज आरबीआई के पास हमने कितना रखा है थ्री सेवन डबल एट, जो शॉर्टेज है इतना पैसा हमें ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, तो five nine four eight minus three seven double eight, answer आता है टू वन सिक्स जीरो, मतलब टू वन सिक्स जीरो हमें अपना कैश ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, पप्पा को इतना देना पड़ेगा, तो इसको बोलेंगे ट्रांसफ़र नीडेड, ट्रांसफ़र नीडेड। कभी पहला CRR निकाल देना, सुन रहे हो, पहला CRR निकालने का, ठीक है, CRR समझा। अब बात करते हैं सर जी SLR का, तो SLR कितना मेंटेन करता है, to be maintain, to be maintain हमें कितना मेंटेन, वही नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी तो ऊपर दिख रहा है मेरे सर के ऊपर, one four eight seven one two का कितना परसेंट, अठारह परसेंट मेंटेन करना है, तो one four eight seven one two का अठारह परसेंटेज आंसर आता है two six two six seven six eight, इतना आपको मेंटेन करना है। अभी हम चेक करते हैं प्रेजेंट बैलेंस कितना है, सुन रहे हैं, लेस प्रेजेंट बैलेंस, प्रेजेंट लेस नहीं है, बस समझा करो, लेस तो मैं दिखाता हूँ ऐसा, तो प्रेजेंट बैलेंस कितना हम ये पता लगा लेते हैं, लेस मत लिखो, कोई फॉर्मेट थोड़ी ना। प्रेजेंट बैलेंस कितना है हमारे पास, तो प्रेजेंट बैलेंस क्या करेंगे, क्या क्या ऐड करेंगे, तो ध्यान देना, कैश, कैश अपने पास है, कैश है सिक्सटीन वन फिफ्टीन, सुन रहे हो, कैश हमारे पास है सिक्सटीन वन फिफ्टीन, बरोबर ना, सोलह हज़ार पंद्रह रुपये। लेकिन याद करो इसमें से ऊपर ट्रांसफ़र किया ना, minus two one six zero transfer कर दिया, अरे ये ट्रांसफ़र किया ना ऊपर, तो उतना कैश हमारा कम हो जाएगा बेटा जी, one six zero one five minus two one six zero, हमारे पास कैश कितना बचा है अभी वन थ्री, हमारे पास कैश बचा है one three eight five five, और क्या ले सकते हैं कैश में जो लिक्विड फॉर्म है, cash with other bank liquid form में, अब भी मांगूंगा अब भी देंगे वो पैसा। Fifteen five eighty seven, fifteen five eighty seven cash with other bank, cash with other bank. और क्या sir, cash with money at call two one zero one two, two one zero one two money at call, अब भी कॉल करूंगा अब भी पैसा देके जाएगा, उसका बाप भी देगा। मनी एट कॉल, ये भी हाईली लिक्विड एसेट है, लिक्विड मतलब कैश जैसा है। गोल्ड भी लिक्विड एसेट है, फाइव फाइव, आ, कितना, five five two three gold. Government security approved, हाँ तो one one zero one seven, one one zero one seven government security, बस हो गया, और कुछ नहीं लेना। और कुछ है क्या? शेयर्स नहीं है। और कैश विद आरबीआई हो गया, कैश विद आरबीआई हो गया, वो नहीं लेना इसमें। लिक्विड ना, लिक्विड तो आपके पास रखना है ना, तो सब प्लस करो। हमारे पास कितना लिक्विड है, one three eight five five plus one five five eight seven plus two one zero one two plus five five two three plus one one zero one seven. हमारे पास इतना एसेट है, प्रेजेंट इतना है, सिक्स सिक्स नाइन नाइन फोर। तो बेटा जी हमारे पास एक्सेस लिक्विडिटी है, एक्सेस कितना है, एक्सेस इसको बोलेंगे एक्सेस लिक्विडिटी। अच्छी बात है, एक्सेस लिक्विडिटी है। कितना एक्सेस है, six six nine nine four minus two six seven six eight. हमारे पास एक्सेस पैसा है लिक्विड फॉर्म में two forty two two six, समझा, प्रॉब्लम कंप्लीटेड। तो हमने क्या करने बोले थे, बोले थे C R R four percent maintain करना पड़ता है, तो आप भी अपना बैलेंस कम है इतना और ट्रांसफ़र करेंगे। जितना ट्रांसफ़र करोगे याद रखना अपना कैश कम हो जाएगा उतना से। तो प्रेजेंट बैलेंस चेक किया तो सिक्सटी नाइन, लेकिन हमें तो मेंटेन करना अठारह परसेंट, तो ज़्यादा ही मेंटेन किया है, एक्सेस लिक्विडिटी है हमारे पास, समझा। स्क्रीनशॉट ले लेना, अच्छे से लिख लेना, दिख रहा है बेटा आपको अच्छे से? हाँ सर। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये कंसेप्ट इतना ही था, बस याद रखो CRR और SLR, CRR maintain करना पड़ता है आरबीआई के पास फोर परसेंट और SLR मेंटेन करना पड़ता है अठारह परसेंट, वो अपने पास ही रखना पड़ता है लिक्विड फॉर्म में, क्योंकि पब्लिक कभी पैसा मांगने आएगी तो भाई अपने पास रहना चाहिए, ऐसा नहीं सब, अ, किसी को दे दिए और अपने पास कुछ रखे नहीं है। तो पब्लिक बॉम बॉम करेंगे, बोलेंगे देखो हमारा पैसा नहीं दे रहा है। तो कुछ कैश अपने पास रखना है और कुछ डैडी के पास रखना है, डैडी मदद करेंगे आपातकालीन में आपको, ठीक है। चलो बाय बाय। इसको नोट कर लिया बेटा अच्छे से, CRR, SLR और, अ, net demand and time liability, ठीक है। और S L R, S L R किस फॉर्म में मेंटेन करना है, हाईली लिक्विड एसेट है। चलो बाय बाय, बट जल, बहुत जल्दी हो गया ये वाला वीडियो।